तो हेलो, मेरा नाम है अभिषेक और स्वागत करता हूं आपके प्यारे चैनल JR Tutorials में। जैसा कि आपको पता है कि हमने ऑलरेडी ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का बैच शुरू कर दिया है बायोलॉजी का, और हमारा फर्स्ट लेसन कंप्लीट भी हो चुका है। कौन सा lesson? Reproductive and reproductive reproduction in lower and higher plants के बारे में। प्लांट्स की बातें हम लोग ने कर ली है ऑलरेडी, फर्स्ट लेसन पूरा कंप्लीट हो चुका है। अगर आपने वो लेसन नहीं देखा है, नहीं पढ़ा है, ठीक है, तो जाके चैनल पर जाइए, वहां पे प्लेलिस्ट प्लेलिस्ट का सेक्शन होगा, वहां पे जाके पूरा चैप्टर वापस से आप पढ़ लीजिए, ठीक है। हम लोग हमारा सेकंड लेसन चल रहा था, सेकंड लेसन में आज हम थर्ड लेक्चर पढ़ने वाले हैं। इसका मतलब हमारा ऑलरेडी टू लेक्चर ऑलरेडी दो लेक्चर चैनल चैनल पे अपलोड हो चुका है, ठीक है। तो उसे भी जाके देखिए, क्योंकि उसमें मैंने बहुत सारी बेसिक बातें की हुई है और आज हम लोग उसी को कंटिन्यू करने वाले। तो अगर आपने वो सारे वीडियोस नहीं देखे हुए तो सबसे पहले जाके वो वीडियोस देख सकते हैं, ठीक है। ये मेरा Instagram आईडी है, अगर आपको कोई भी डाउट होता है, कुछ भी आपको नहीं समझ में आता है, पूरे लेसन में कहीं भी आपको डाउट होता है, तो आप सीधा मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। आपका ऑन the spot वहां पे डाउट क्लियर हो जाएगा। अगर आपको चीजें समझ में भी आ रही तो भी आप मुझे यहाँ पे मैसेज करके बता सकते हैं कि सर हमें सारी चीजें समझ में आ गई है, ठीक है। आगे चले, क्या बात हो रही थी, मैंने ये थोड़ा छोटा सा मैप बनाया था आपको लेसन के बारे में, क्या क्या हुआ था। Reproduction मैंने आपको पढ़ा दिया था, Reproduction का मतलब क्या होता है वो मैंने आपको समझा दिया था। फिर एसेक्सुअल Reproduction की बात हो गई थी। एक सेक्सुअल Reproduction में दो चीजें पढ़ी थी हम लोग ने, एक था जिम्यूल फॉर्मेशन और एक था बडिंग। जिम्यूल फॉर्मेशन किसके अंदर हो रही थी? स्पॉन्जेस के अंदर हो रही थी। बडिंग किसके अंदर पड़ी थी? हाइड्रा के अंदर पड़ी थी, ठीक है। ये दो चीजें पढ़ ली थी हम लोग ने। फिर हम लोग बात कर रहे थे सेक्सुअल Reproduction के बारे में। सेक्सुअल Reproduction मेनली हम लोग ह्यूमन बीइंग का पढ़ने वाले हैं इस पूरे लेसन में, इसीलिए मैं इस पूरे लेसन को ह्यूमन Reproduction भी बोलता हूं प्यार से, बताया था ना मैंने आपको, ठीक है। उसमें भी हमारा मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम चलने लगा था, सही है, ये वाला टॉपिक हमारा चल रहा था। तो आ जाओ देखते हैं कि कितनी कितनी बातें हो गई थी। मैंने इस मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम को तीन पार्ट्स में डिवाइड कर दिया था। कौन कौन से पार्ट थे? एक था प्राइमरी सेक्स ऑर्गन, ठीक है, एक था प्राइमरी सेक्स ऑर्गन में प्राइमरी सेक्स ऑर्गन कौन होता है? जो जनरली गैमेट का फॉर्मेशन करता है। अगर हम लोग मेल की गैमेट करें तो मेल की गैमेट की बात करें तो मेल का गैमेट क्या होता है? स्पर्म, ठीक है। मेल की गैमेट मेल का गैमेट क्या होता है? स्पर्म। तो प्राइमरी सेक्स ऑर्गन हम उसे कहते हैं जो जनरली स्पर्म का प्रोडक्शन करेगा मेल्स के अंदर, ठीक है, साथ ही साथ सेक्स हार्मोन प्रोड्यूस करेगा। साथ ही साथ क्या प्रोड्यूस करेगा? सेक्स हार्मोन प्रोड्यूस करेगा। कौन सा मेल के अंदर सेक्स हार्मोन प्रोड्यूस होता है? एंड्रोजन, ठीक है। और मेनली हम लोग कौन सा एंड्रोजन पढ़ने वाले इस लेसन में? टेस्टोस्टेरोन के बारे में बात करने वाले, सही है। तो ये बात हो गई थी। I guess मैंने टेस्टिस का पूरा का पूरा स्ट्रक्चर क्लियरली आपको समझा दिया था। फिर आज हम लोग देखेंगे एक्सेसरी डक्ट्स के बारे में। एक्सेसरी डक्ट्स के बारे में मैंने आपको क्या क्या बताया था। डक्ट्स क्या होती है? डक्ट वो रास्ते होते हैं, डक्ट्स वो रास्ते होते हैं जहां से स्पर्म बाहर निकलेगा, ठीक है, क्योंकि मेल के बॉडी के अंदर बेबी फॉर्म नहीं होता, ठीक है, बेबी का प्रोडक्शन मेल के बॉडी के अंदर कभी भी पॉसिबल नहीं होता। ह्यूमंस की बात करें तो जो मेल का गैमेट है उसे बाहर निकलना पड़ेगा। जिन रास्तों से मेल का गैमेट बाहर निकलता है उन्हीं रास्तों को हम लोग क्या कहते हैं? एक्सेसरी डक्ट्स कहते हैं। अब अगर एक्सेसरी डक्ट्स आगे बात करें एक्सेसरी ग्लैंड्स की, तो जो सीमन होता है, सीमन पूरा इजैकुलेशन होता है एक मेल का, उस इजैकुलेशन में सिर्फ दस ही परसेंट क्या होता है, स्पर्म होता है, जो यहाँ पे टेस्टिस के अंदर बन रहा था। मतलब 90 परसेंट, बाकी का बचा 90 परसेंट क्या है, एक ग्लैंड की सिक्रीशन है, ठीक है, एक नहीं तीन ग्लैंड की सिक्रीशन है, वो ग्लैंड्स भी हम लोग आज कंटिन्यू पढ़ने वाले हैं, ठीक है, समझ में आ रही है बात? तो वो हम लोग पढ़ेंगे एक्सेसरी ग्लैंड्स के अंदर। अच्छा, ये सारी चीजें पढ़ने से पहले मुझे आपको हार्मोनल कंट्रोल्स बताना है ह्यूमन के बारे में, ह्यूमन मेल के बारे में, ठीक है। जैसे मैंने आपको बताया था कि एक ह्यूमन मेल अराउंड जब उसकी प्यूबर्टी हिट करती है, प्यूबर्टी कब होता है, around thirteen to fourteen year of age में, तो जब उसकी प्यूबर्टी हिट करती है उस टाइम पे उसके अंदर स्पर्म का प्रोडक्शन शुरू हो जाता है। तो ऐसा कैसे होता है मैं आपको बताना चाहता हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले इसको बताने के लिए मुझे आपको टेस्टिस का स्ट्रक्चर वापस समझाना पड़ेगा। तो याद करो लास्ट लेक्चर में मैंने आपको टेस्टिस टेस्टिस का स्ट्रक्चर बताया था। ये एक टेस्टिस का स्ट्रक्चर था जिसके अंदर हम लोग ने टीएस ऑफ लोब्यूल पढ़ा था, तो मैं टीएस ऑफ लोब्यूल बनाना चाहता हूं जनरली, ठीक है, इतनी बातें क्लियर है। इस लोब्यूल के अंदर दो सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल बनाए थे मैंने, याद है, एक ये सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल, एक ये सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल, भूले तो नहीं हो ना। सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल वो कहा क्या होता है, जहां पे स्पर्म का प्रोडक्शन हो रहा होगा, वही उसी का सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल कहते हैं। कितने सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल होते हैं एक लोब्यूल के अंदर? एक से चार बताए थे मैंने, ठीक है। कितने टेस्टिकुलर लोब्यूल्स प्रेजेंट होते हैं एक टेस्टिस के अंदर? कितने होते हैं? अराउंड 200 टू 300, ठीक है, ये बातें हुई थी। तो ये एक टेस्टिकुलर लोब्यूल का टीएस सेक्शन में बनाना चाहता हूं, so it is a TS of lobule, सही बात है, ठीक है। इसके अंदर ये जो दो मैंने सर्कल बनाए हैं ये क्या है, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल है, ठीक है। जिन बच्चों ने मेरी लास्ट की वीडियो देखी है उन्हें समझ में आ जाएगा कि हाँ सर यहाँ पे क्या बनाना चाहते हैं, सही बात है। फिर मैंने क्या कहा था कि यहाँ पे कुछ सेल्स प्रेजेंट होती हैं कुछ इस शेप की, और ये एक दूसरे से टाइट जंक्शन के थ्रू लिंक होती है, सही बात है। यहाँ पे कुछ सेल्स प्रेजेंट होती है जो एक दूसरे से टाइट जंक्शन के थ्रू लिंक होती है, इन्हें क्या कहते हैं, नर्स सेल या फिर सर्टोली सेल, यही बताया था मैंने, ठीक है। These are the Sertoli cells. In Sertoli cells के बीच में यहाँ पे यहाँ पे ये मेन सेल्स प्रेजेंट होते हैं जो आगे चल के स्पर्म का प्रोडक्शन करेंगे, ठीक है। इन सेल्स को क्या कहा जाता था, इन सेल्स को मैंने कहा था स्पर्मेटोगोनियम। क्या कहा था मैंने, स्पर्मेटोगोनियम या फिर स्पर्मेटोगोनिया भी बोल सकते हो आप, ठीक है। इतनी बातें क्लियर है। यही आगे चल के स्पर्म का प्रोडक्शन करेंगे और ये इन्हीं को स्टेम सेल्स भी कहते हैं। क्यों स्टेम सेल्स कहते हैं पता है मेल में? क्योंकि मेल का जो स्पर्म का प्रोडक्शन है वो उसकी throughout the life continue रहता है, ठीक है। मतलब एक बार मेल में स्पर्म का प्रोडक्शन शुरू हो गया, ठीक है, स्पर्म का प्रोडक्शन शुरू हो गया तो जब तक एक मेल जिंदा रहता है, जब तक एक मेल जिंदा रहेगा तब तक उसकी बॉडी में स्पर्म का प्रोडक्शन कंटिन्यू होता रहेगा। So these are stem cells जो कभी भी खत्म नहीं होते, ठीक है। इतनी बातें क्लियर है। तो ये चीजें चालू कैसे होती है वो हमको समझना है आज।
और इसके बीच में अगर अब इस टीएस की बात करूं तो इस टीएस के बीच में यहाँ पे कुछ सेल्स प्रेजेंट होते थे, इस इंटरस्टिशियल स्पेस पे कुछ सेल्स प्रेजेंट होते थे, इसे मैंने क्या नाम दिया था, इंटरस्टिशियल सेल, ठीक है, या फिर इसे लेडिग सेल भी कहा जाता था, सही बात है, इंटरस्टिशियल सेल या फिर लेडिग सेल भी कहता था। और यही सेल्स आगे चल के एंड्रोजन बना रहे थे, टेस्टोस्टेरोन बना रहे थे, ठीक है। तो कैसे ये, क्या ये खुद से बनाना चालू कर देते? नहीं, इनके ऊपर कोई दूसरा हार्मोन इन्फ्लुएंस करता है, ठीक है, इसके ऊपर कोई दूसरा हार्मोन क्या क्या डालता है, अपना इन्फ्लुएंस डालता है, उसके वजह से ही उसके वजह से ही इसके अंदर टेस्टिस का प्रोडक्शन शुरू, सॉरी टेस्टोस्टेरोन का प्रोडक्शन शुरू होता है, ठीक है। इतनी बात क्लियर है। तो ये चीजें कैसे शुरू होती है ये मैं आपको बताता हूँ। जनरली जब एक मेल की प्यूबर्टी हिट होती है, प्यूबर्टी मतलब क्या कि अराउंड उसकी एज होगी 13 टू 14 ईयर ऑफ एज, ठीक है, जब वो एक, एक मेल होगा, जब वो 13 टू 14 ईयर्स का होगा, तब उसका ब्रेन एक हार्मोन रिलीज करना शुरू कर देगा, ठीक है। ब्रेन में एक पार्ट होता है जिसे कहते हैं हाइपोथैलेमस, ध्यान दो यहाँ पे, हाइपोथैलेमस, ठीक है। तो ब्रेन में एक पार्ट होता है जिसका क्या नाम है, हाइपोथैलेमस। जिन बच्चों को नहीं पता है मैं बता देता हूँ हाइपोथैलेमस कहाँ पे प्रेजेंट होता है। देखो फॉर एग्जाम्पल ये एक ह्यूमन का ब्रेन है, ठीक है, ये किसी का ब्रेन है, किसी भी पर्सन का ब्रेन होगा, ठीक है, जो कि इस साइड पॉइंट, इस साइड मुंह फेस करके खड़ा है, ठीक है, यहाँ पे इसकी आंखें होंगी, यहाँ पे इसकी आंखें होंगी, ठीक है। तो इसका जो ब्रेन है, इसके ब्रेन में ये वाला जो पोर्शन है इसे सेरिब्रम कहते हैं। क्या कहते हैं इस वाले पोर्शन को? सेरिब्रम। तो सेरिब्रम के भी दो लोब्स होते हैं, एक इस साइड का सेरिब्रम, एक इस साइड का सेरिब्रम, एक लेफ्ट सेरिब्रम और एक राइट सेरिब्रम। उन दोनों सेरिब्रम के बीच में यहां पे एक ग्लैंड प्रेजेंट होता है जिसे कहते हैं हाइपोथैलेमस, ठीक है। इसके बीच में यहाँ पे ग्लैंड प्रेजेंट होता है, इसका क्या नाम है, हाइपोथैलेमस। तो जैसे ही एक मेल प्यूबर्टी हिट करता है, जैसे एक मेल की प्यूबर्टी आती है, उस टाइम पे उसका हाइपोथैलेमस एक ग्लैंड रिलीज, एक हार्मोन रिलीज करना शुरू कर देता है, जिस हार्मोन का नाम है GnRH। क्या नाम है इसका? GnRH। इसका फुल फॉर्म क्या है? गोनाडोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन, ठीक है। इसका क्या नाम है? गोनाडोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन। मतलब ये एक रिलीजिंग हार्मोन है, ये खुद एक खुद खुद एक गोनाडोट्रोपिन नहीं है, ये गोनाडोट्रोपिन को रिलीज करवाने वाला हार्मोन है, ठीक है। तो अब ये हाइपोथैलेमस से क्या रिलीज हुआ? GnRH। ये जाके इन्फ्लुएंस करेगा, ये जाके लगेगा पिट्यूटरी ग्लैंड पे, ठीक है। ये जो हाइपोथैलेमस है ना, इसी के नीचे यहाँ पे पिट्यूटरी ग्लैंड प्रेजेंट होते हैं। इस हाइपोथैलेमस के नीचे यहाँ पे क्या प्रेजेंट होता है? पिट्यूटरी ग्लैंड प्रेजेंट होता है। लिख दूं।
तो जैसे ही ये जीएनआरएच, ठीक है, जैसे ही ये जीएनआरएच हाइपोथैलेमस से निकल के किस पे एक्ट करेगा, पिट्यूटरी पे एक्ट करेगा, वैसे ही पिट्यूटरी रिलीज करने लगेगा एक हार्मोन जिसे कहते हैं गोनाडोट्रोपिन्स, ठीक है। तो हाइपोथैलेमस क्या रिलीज कर रहा है, गोनाडोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन, और ये रिलीजिंग हार्मोन किस पे इन्फ्लुएंस कर रहा है, पिट्यूटरी ग्लैंड पे, और ये पिट्यूटरी ग्लैंड क्या, ग्लैंड क्या रिलीज करने लग रहा है, गोनाडोट्रोपिन। अब गोनाडोट्रोपिन दो प्रकार के होते हैं, ध्यान से सुनो, ध्यान से सुनो। गोनाडोट्रोपिन कौन रिलीज कर रहा है, पिट्यूटरी रिलीज कर रहा है। अब ये गोनाडोट्रोपिन दो प्रकार के होते हैं, एक है एफएसएच, ठीक है, एक है एफएसएच, इसका फुल फॉर्म है फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन, और दूसरा है एलएच, ठीक है, इसका नाम है ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन। दो गोना, दो टाइप के गोनाडोट्रोपिन है। वापस सुनो क्या बोला मैंने, ब्रेन में हाइपोथैलेमस वाला रीजन है, वो क्या रिलीज कर रहा है, जीएनआरएच रिलीज कर रहा है। क्या रिलीज कर रहा है, जीएनआरएच रिलीज कर रहा है। ये जीएनआरएच जाके किस पे लग रहा है, पिट्यूटरी ग्लैंड पे लग रहा है। ये पिट्यूटरी इस ग्लैंड के इन्फ्लुएंस की वजह से, जब इस पे जीएनआरएच लगा उसकी वजह से ये क्या रिलीज करना शुरू कर दिया, गोनाडोट्रोपिन रिलीज करना शुरू कर दिया। अब ये गोनाडोट्रोपिन दो टाइप के होते हैं, दो गोनाडोट्रोपिन रिलीज होता है पिट्यूटरी से, एक होता है एफएसएच और एक होता है एलएच। एफएसएच का फुल फॉर्म होता है फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन और एलएच का मतलब होता है ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन। अब इसका जो नाम है, ठीक है, एफएसएच इस हार्मोन का जो नाम है वो जनरली फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के हिसाब से रखा गया है, ठीक है। तो मेल में हमारा इसका नाम थोड़ा सा चेंज हो जाएगा, ठीक है। एलएच को कहा जाएगा मेल्स के अंदर, मेल्स के अंदर एलएच का एक दूसरा नाम है जिसका नाम है, जिसे हम लोग कहते हैं आईसीएसएच, ठीक है। एलएच का नाम थोड़ा सा छोटा है तो इसे बुरा लगता है, एफएसएच से छोटा नाम है ना इसका, तो इसको थोड़ा बुरा लगता है, इसलिए इसका एक और नाम रख दिया गया है आईसीएसएच, ठीक है। आईसीएसएच का फुल फॉर्म क्या है, इंटरस्टिशियल सेल स्टिमुलेटिंग हार्मोन। क्या नाम रखा है इसका, इंटरस्टिशियल सेल स्टिमुलेटिंग हार्मोन। मतलब ये किसको स्टिमुलेट करेगा, नाम से पता चल रहा है, ये किस, ये हार्मोन किसको स्टिमुलेट करेगा जाके, इंटरस्टिशियल सेल्स को स्टिमुलेट करेगा। कहां पे है इंटरस्टिशियल सेल्स, ये है इंटरस्टिशियल सेल्स, यही था ना, मैंने नेमिंग नहीं दिया बट आपको पता है क्योंकि लास्ट लेक्चर में मैंने ऑलरेडी आपको पढ़ाया हुआ है, सही बात है। इस, इसका मतलब ये सेल्स जाके इन इंटरस्टिशियल सेल्स पे एक्ट करेगा, ठीक है। ये आईसीएसएच जाके इन इंटरस्टिशियल सेल्स पे क्या करेगा, एक्ट करेगा और यहां से रिलीज करवाने लगेगा टेस्टोस्टेरोन। समझ में आ रही है बात, ठीक है। तो टेस्टोस्टेरोन कभी भी खुद से रिलीज नहीं होगा, टेस्टोस्टेरोन कुछ दूसरे हार्मोन के इन्फ्लुएंस के वजह से रिलीज होगा। और ये दूसरे हार्मोन कब रिलीज होंगे, जब एक मेल की प्यूबर्टी हिट करेगी, ठीक है। अराउंड कितने ईयर्स में हिट करती है वो, 13 टू 14 ईयर्स एज में, ठीक है। जब एक मेल 13 टू 14 ईयर्स एज का होता है तब उसकी प्यूबर्टी क्या होती है, हिट होती है। उस टाइम पे उसका हाइपोथैलेमस जीएनआरएच रिलीज करना शुरू कर देता है। ये जीएनआरएच जाके अटैच होता है पिट्यूटरी ग्लैंड पे, फिर पिट्यूटरी क्या शुरू, रिलीज करना शुरू कर देता है, गोनाडोट्रोपिन रिलीज करना शुरू कर देता है। गोनाडोट्रोपिन दो प्रकार के होते हैं, ठीक है। कौन कौन से दो टाइप्स है, एक है एफएसएच, ठीक है, फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन, और दूसरा है एलएच। अब एलएच का नाम थोड़ा छोटा है तो उसको बुरा लग जाता है, ठीक है, ऐसे याद कर लो, एलएच का नाम थोड़ा सा छोटा है तो उसको बुरा लग जाता है, इसीलिए इसका एक और नाम रखा गया है आईसीएसएच, ठीक है। इसका फुल फॉर्म क्या है? इंटरस्टिशियल सेल स्टिमुलेटिंग हार्मोन। तो ये किसको स्टिमुलेट करेगा जाके? इंटरस्टिशियल सेल्स को स्टिमुलेट करेगा, ठीक है। इन इंटरस्टिशियल को सेल, इन इंटरस्टिशियल सेल्स को जैसे ही स्टिमुलेट करना शुरू करेगा वैसे ही ये इंटरस्टिशियल सेल्स एक हार्मोन रिलीज करना शुरू कर देंगे जिसका नाम क्या है? टेस्टोस्टेरोन। इतनी बातें क्लियर है, सही है। अब ये टेस्टोस्टेरोन देखो दो जगह पे जाता है। पहले तो ये टेस्टोस्टेरोन जाएगा सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल में और यहाँ पे स्पर्म का प्रोडक्शन शुरू कर देता है, ठीक है। जो माइक स्पोरोजीनस टिश्यू होते हैं, ठीक है, ये जो स्पर्मेटोगोनियम टिश्यू होते हैं, सॉरी, जो स्पर्मेटोगोनियम टिश्यू होते हैं, इनका प्रोडक्शन करना शुरू कर देगा। साथ ही साथ अब ये एक हार्मोन है, तो हार्मोन हमारे ब्लड में भी मिक्स होता है हमेशा, ठीक है, आपको पता है ना, हार्मोन हमेशा ब्लड में भी जाता है, अगर आपने एंडोक्राइन सिस्टम पढ़ा होगा तो। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे एक ब्लड वेसल आई है, उसी इनगुइनल कैनाल से, इंग्विनल कैनाल याद है ना, एक छोटे दो कैनाल थे, उन कैनाल से दो टिश्यूज आ रहे थे, कल याद है क्रीमेस्टर टिश्यू, डाल्टोस टिश्यू पढ़ाया था लास्ट लेक्चर में मैंने। तो उन्हीं उसी इनग्विनल कैनाल से कुछ ब्लड वेसल्स भी आ जाती है टेस्टिस के यहाँ पे, ठीक है, दीज आर ब्लड वेसल्स. अब इस ब्लड वेसल्स में क्या मिक्स हो जाएगा? टेस्टोस्टेरोन भी चला जाएगा। इन्हीं ब्लड वेसल्स में क्या चला जाएगा? टेस्टोस्टेरोन। और इस टेस्टोस्टेरोन ये हमारे पूरे बॉडी में चला जाता है, ठीक है। ये टेस्टोस्टेरोन इस ब्लड ब्लड के थ्रू कहाँ चला जाता है? हमारे पूरे बॉडी में चला जाता है, जिसके वजह से एक मेल के बॉडी में सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर डेवलप होते हैं। जैसे उनकी दाढ़ी आने लगती है, उनकी मूछें आने लगती है, ठीक है, उनका जो ये शोल्डर होता है, शोल्डर रीजन वो थोड़ा सा ब्रॉड हो जाता है, ठीक है, उनका मसल्स गेन्स होना स्टार्ट हो जाता है, उनके बॉडी पे हेयर्स आना शुरू हो जाते हैं, ठीक है, उनकी आवाज होती, उनकी जो आवाज होती है वो थोड़ी डीपर होना शुरू हो जाती है। ये सारी बातें होती है। ये सारा सब कुछ किसके वजह से होता है? इस टेस्टोस्टेरोन की वजह से होता है। इतनी बातें क्लियर है, समझ में आ रही है बात, ठीक है, समझ में। तो ये हमारे ब्लड में मिक्स होके हमारे बॉडी में जाएगा, मेल के बॉडी में जाएगा और क्या करेगा? सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर्स डेवलप करेगा। साथ ही साथ ये किसके अंदर जाएगा? सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल के अंदर भी जाएगा और वहां पे भी स्पर्म का प्रोडक्शन शुरू कर देगा। इतनी बातें क्लियर है, सिंपल सी बात है, आगे चले, ठीक है। अब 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 सवाल अगला है कि इस एफएसएच का क्या होगा। अब एफएसएच भी तो रिलीज हुआ है यहाँ से गोनाडोट्रोपिन से, पिट्यूटरी से, तो इस एफएसएच का क्या होता है? तो सुनो, ये एफएसएच जाता है और नर्स सेल पे एक्ट करता है, ठीक है। ये जो एफएसएच जाता है ये इन नर्स सेल पे एक्ट करता है। नर्स सेल कौन से? सर्टोली सेल्स, ठीक है। इनको नर्स मैंने क्यों बोला था? इनको नर्स जनरली इसीलिए बोला जाता है कि ये जो स्पर्म का प्रोडक्शन होने वाला है उनकी केयर करती है। नर्स का काम जनरली क्या होता है? बच्चों की केयर करना, ठीक है। तो यहाँ पे जितने भी स्पर्म का प्रोडक्शन होने वाला है क्या करती है? उनकी केयर करती है, ठीक है। इसका मतलब, केयर करने का मतलब क्या है कि जैसे ही एफएसएच, ठीक है, एफएसएच का इन्फ्लुएंस किसके ऊपर होगा? सर्टोली सेल्स के ऊपर होगा। सर्टोली सेल मतलब नर्स सेल, ठीक है। उस इन्फ्लुएंस की वजह से सर्टोली सेल्स एक हार्मोन रिलीज करना शुरू कर देते हैं, ठीक है। सर, सर्टोली सेल्स एक हार्मोन रिलीज करना शुरू कर देते हैं जिसका नाम है ए बी पी, ठीक है, इस हार्मोन का नाम क्या है? A B P. Full form क्या है? एंड्रोजन बाइंडिंग प्रोटीन, ठीक है, क्या नाम है इसका? Androgen binding protein. देखो क्यों रिलीज हो रहा है, क्योंकि ये जो टेस्टोस्टेरोन है ये एक टाइप का एंड्रोजन है। अब ये एंड्रोजन ना बहुत ही ज्यादा नॉटी है, क्यों? क्योंकि ये इसके अंदर जाता तो है, लेकिन ये वहां से ये अपना सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल के अंदर जाता तो है, लेकिन वहां से बाहर निकलने की कोशिश करने लगता है, ठीक है। सेमिनिफेरस के अंदर एक बार चला जाएगा, फिर बोलेगा यार मुझे यहाँ नहीं रहना, फिर ये बाहर जाने की कोशिश करेगा, ठीक है। तो ये इस सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल से बाहर ना जा पाए, ठीक है, टेस्टोस्टेरोन सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल से बाहर ना जा पाए, उसके लिए सर्टोली सेल या फिर नर्स सेल एक हार्मोन रिलीज करता है जिसका नाम क्या है? एंड्रोजन बाइंडिंग प्रोटीन, ठीक है, जिसका नाम क्या है? Androgen binding protein. ये क्या करेगा? टेस्टोस्टेरोन को बाइंड करके रखेगा किसके अंदर? सेमिना सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल के अंदर। इतनी बातें क्लियर है? इतनी बातें क्लियर है? ठीक है। अब देखो कभी कभी क्या होता है कि टेस्टोस्टेरोन का प्रोडक्शन बहुत ज्यादा हो जाता है, ठीक है। अब कोई भी चीज ज्यादा अच्छी नहीं होती, चाहे वो हार्मोन ही क्यों ना हो, ठीक है, कोई भी चीज हो जरूरत से ज्यादा अच्छी नहीं होती है, सुना होगा ना आप लोगों ने। तो जैस जब जिस टाइम पे टेस्टोस्टेरोन का प्रोडक्शन हमारे बॉडी में बहुत ज्यादा हो जाता है तो हमारी बॉडी क्या करती है, सुनो, अगर टेस्टोस्टेरोन का प्रोडक्शन ज्यादा हो जाएगा तो वो ब्लड में भी ज्यादा जाएगा, ठीक है, वो ब्लड में भी कहां जाएगा? ज्यादा जाएगा। इसी ब्लड के थ्रू, ठीक है, यही ब्लड के थ्रू वो किसके तरफ पहुंच जाएगा? पिट्यूटरी ग्लैंड के पास पहुंच जाएगा, ठीक है। ये टेस्टोस्टेरोन किसके पास पहुंच जाएगा? पिट्यूटरी ग्लैंड के पास पहुंच जाएगा। अब इस पिट्यूटरी ग्लैंड पे कुछ रिसेप्टर्स लगे होते हैं, ठीक है, इस पिट्यूटरी ग्लैंड पे कुछ रिसेप्टर्स लगे होते हैं, ये जो ये, और ये रिसेप्टर्स किसके? टेस्टोस्टेरोन के। तो जैसे ये टेस्टोस्टेरोन पिट्यूटरी ग्लैंड के पास जाएगा, टेस्टोस्टेरोन पिट्यूटरी ग्लैंड के रिसेप्टर्स पे बाइंड कर जाएगा, ठीक है। और जैसे ही टेस्टोस्टेरोन टेस्टोस्टेरोन इसके रिसेप्टर्स पे बाइंड करेगा, उसी टाइम से गोनाडोट्रोपिन का प्रोडक्शन कम हो जाएगा। समझ में आ रही है बात? ठीक है, देखो ये खुद ही को क्या कर रहा है, खुद ही का प्रोडक्शन बंद करवा रहा है। समझ में आ रही है? देखो ये टेस्टोस्टेरोन किससे प्रोड्यूस हो रहा था? गोनाडोट्रोपिन से प्रोड्यूस हो रहा था। तो अगर ये टेस्टोस्टेरोन जाके इस पिट्यूटरी को ही बोल रहा है कि यार बहुत हो गया, इससे ज्यादा सिक्रीशन की जरूरत नहीं है, ठीक है, तो ये पिट्यूटरी क्या करेगा, इस गोनाडोट्रोपिन का सिक्रीशन बंद कर देगा। समझ में आ रही है बात? ठीक है, इस मैकेनिज्म को, इस मैकेनिज्म को क्या कहते हैं? निगेटिव फीडबैक। कहां लिखे, यहां लिख देता हूं। जब आप लोग एंडोक्राइन सिस्टम पढ़ेंगे, ठीक है, एंडोक्राइन सिस्टम वाला टॉपिक पढ़ेंगे तो उसमें चीजें दी हुई है नेगेटिव फीडबैक। नेगेटिव फीडबैक का जनरली मतलब ये होता है कि खुद के पैर पे कुल्हाड़ी मार लेना, खुद ही का प्रोडक्शन जाके बंद करवा देना। जो आपका प्रोडक्शन कर रहा था आप उसी के पास गए और बोले कि भाई मेरा प्रोडक्शन अब बंद कर दो, ठीक है, इसी चीज को कहते हैं नेगेटिव फीडबैक मैकेनिज्म, ठीक है। इतनी बातें क्लियर है। साथ ही साथ ये जो अपना नर्स सेल है, ठीक है, ये भी क्या प्रोड्यूस कर रहा था, एबीपी प्रोड्यूस कर रहा था, एंड्रोजन बाइंडिंग प्रोटीन प्रोड्यूस कर रहा था। अब जैसे ही एबीपी का प्रोडक्शन भी बहुत ज्यादा हो जाएगा तो उस टाइम पे क्या करेगा, ये जो अपना नर्स सेल है ये एक दूसरा हार्मोन प्रोड्यूस करने लगता है जिसका नाम है इनहिबिन। क्या नाम है इसका? इनहिबिन। ये प्रोड्यूस करने लगता है इनहिबिन, ठीक है, दिख रहा है ये जो सर्टोली सेल है, ठीक है, सर्टोली सेल क्या प्रोड्यूस करने लग रहा है, इनहिबिन प्रोड्यूस करने लग रहा है। और ये इनहिबिन वापस किसके पास जाता है, पिट्यूटरी ग्लैंड के पास जाता है और वापस इस एफएसएच का भी प्रोडक्शन बंद करवा देता है। समझ में आ रही है? तो ये था नेगेटिव फीडबैक टोटल आपका हार्मोनल कंट्रोल के बारे में। इतनी बातें समझ में आई, कैसे एक टेस्टोस्टेरोन प्रोड्यूस होता है, कैसे कैसे अलग अलग हार्मोन्स का इन्फ्लुएंस उसके ऊपर पड़ता है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट स्टेप हम नेक्स्ट स्टेप में हमको सारी चीजें देखनी है। मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम मैंने तीन पार्ट में डिवाइड किया था, याद है? वापस याद करो कौन कौन से पार्ट थे वो। एक प्राइमरी सेक्स ऑर्गन, ठीक है, जिस, जिसको मैंने टेस्टिस कहा था, टेस्टिस था ना प्राइमरी सेक्स ऑर्गन, जो कि मैंने आपको ऑलरेडी पढ़ा दिया है टेस्टिस के बारे में। नेक्स्ट हमारा क्या था, एक्सेसरी डक्ट्स के बारे में पढ़ना है और एक्सेसरी ग्लैंड्स के बारे में पढ़ना है। तो पूरा स्ट्रक्चर आज हम लोग देखने वाले हैं क्या क्या होता है एक्सेसरी ग्लैंड और एक्सेसरी डक्ट्स, ठीक है, ध्यान दो यहाँ पे, ठीक है। ये है एक एब्डोमिनल कैविटी, जनरल सी, ये है एक एब्डोमिनल कैविटी और इस एब्डोमिनल कैविटी के नीचे प्रेजेंट है स्क्रोटम, ठीक है। इस स्ट्रक्चर से फैमिलियर हो क्योंकि ये स्ट्रक्चर मैंने काफी बार बनाया हुआ है ऑलरेडी। तो ये है एक एब्डोमिनल कैविटी और इसके नीचे क्या प्रेजेंट है, स्क्रोटम। इस स्क्रोटम के अंदर a single pair of testis present है, single pair of testis present है, सही बात है, ठीक है। और इस टेस्टिस के अंदर क्या प्रेजेंट होते हैं, याद करो मेरे साथ बोलो, इस टेस्टिस के अंदर क्या प्रेजेंट होते हैं, छोटे छोटे लोब्स प्रेजेंट होते हैं। उन लोब्स को क्या कहते हैं, क्या कहते हैं उन लोब्स को, बताओ जल्दी कमेंट करो। ऑलरेडी सारी चीजें मैंने आपको पढ़ा दी हुई है, ठीक है। टेस्टिकुलर लोब्यूल्स कहते हैं, याद है क्या कहते हैं इन लोब्स को, टेस्टिकुलर लोब्यूल्स। ऐसे छोटे छोटे लोब्स प्रेजेंट होते हैं, सही बात है, सही है, ठीक है। यहाँ पे भी बना देता हूँ, कितने प्रेजेंट होते हैं ये, एक टेस्टिस में कितने टेस्टिकुलर लोब्यूल्स प्रेजेंट होते हैं, तो एक टेस्टिस में अराउंड 200 टू 300 टेस्टिकुलर लोब्यूल्स प्रेजेंट होते हैं। इतनी बातें क्लियर है। ये मैंने ऑलरेडी आपको टेस्टिस वाले टॉपिक में बताया हुआ है लास्ट लेक्चर में, अगर आपने वो नहीं देखा है तो प्लीज जाके उसे देख लेना क्योंकि वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है बच्चों, वो आता ही आता है, बहुत बार एग्जाम में आता है वो टॉपिक, ठीक है। आओ ये ये देखते हैं, ठीक है। इसके अंदर क्या प्रेजेंट होता है, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल प्रेजेंट होता है। कितना प्रेजेंट हो सकता है, एक से लेके चार तक। कितना प्रेजेंट हो सकता है, एक से लेके चार तक, ठीक है। ये बातें भी क्लियर है। अच्छा, मैंने आपको ये नहीं बताया था, लेंथ और साइज नहीं बताया था कि कितना आ, अपने एक टेस्टिस का साइज कितना होता है, कितना लेंथ होता है, उसका कितना विड्थ होता है। तो देख लो, सिंपल सा है, ये एक टेस्टिस है, तो आपको याद रख लेना है, आपको याद दो चार वर्ड याद रखने हैं, दो तीन चार पांच, ये याद रख लो, ठीक है। अगर आपको ये चीजें याद रखनी है, इसका लेंथ, इसका लेंथ और विड्थ याद रखना है तो ये याद रख लो, दो तीन चार पांच। तो अराउंड टू से थ्री सेंटीमीटर इसकी विड्थ होती है, ठीक है, अराउंड टू से थ्री सेंटीमीटर इसकी विड्थ होती है और अराउंड फोर से फाइव सेंटीमीटर इसकी लेंथ होती है। सही बात है, तो याद कर लो, दो तीन चार पाँच, इतनी बातें क्लियर हो जाएंगी, याद हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। इस टेस्टिकुलर लोब्यूल्स के अंदर सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल प्रेजेंट होता है। तो कितना सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल होता है, एक से लेकर चार तक। तो यहाँ बना देता हूं मैं, ये फॉर एग्जाम्पल दो सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल है। ठीक है, इस सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल के अंदर ही क्या होगा, स्पर्म का प्रोडक्शन होगा। ठीक है, अब मैं बात कर रहा हूं एक्सेसरी डक्ट्स के बारे में। एक्सेसरी डक्ट्स क्या थे, वो रास्ते थे जिन रास्तों से हमको स्पर्म को बाहर लेके जाना है मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम से। ठीक है, तो सबसे पहले क्या होगा, देखो ध्यान दो, सबसे पहले क्या होगा, जितने भी सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल है, ठीक है, एक टेस्टिकुलर लोब्यूल्स में से जितने भी टेस्टिकुलर जितने भी सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल है वो सब सबसे पहले एक साथ बाइंड करेंगे। तो ये वाली ट्यूब फॉर दिख रहा है यहाँ पे, समझो इसके अंदर दो सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल थे, तो सबसे पहले एक सिंगल सी ट्यूब आएगी जो क्या करेगी, दोनों सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल को एक साथ बाइंड कर लेगी। ठीक है, एक ही दो सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल थे, इन इससे एक ऊपर एक पाइप निकली जो क्या की दोनों को, दोनों का जो सिक्रीशन है, दोनों का जो स्पर्म प्रोडक्शन है उसको क्या कर लेगी, बाइंड कर लेगी। ठीक है, इस चीज को क्या कहते हैं, इस चीज को कहते हैं टेस्टिकुलर रेक्टाई या फिर ट्यूबुलर रेक्टाई, दोनों कह सकते हैं। इसे कहते हैं ट्यूबुलर रेक्टाई। अच्छा, ये आपकी बुक में नहीं दिया हुआ है, ट्यूबुलर रेक्टाई आपकी बुक में नहीं दिया हुआ है, तो कोई दिक्कत की बात नहीं, हम लोग पढ़ लेंगे। ठीक है, हम लोग एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बच्चे, हम लोग सारी चीजें पढ़ लेंगे। ट्यूबुलर रेक्टाई से आगे क्या होगा, अब देखो ये है लोब्यूल, इस लोब्यूल से एक ट्यूब यहां से बाहर निकल गई जो क्या की सारे सेमिनिफेरस का सिक्रेशन अपने पास लेके रखी है। इस सेमिनिफेरस का सिक्रेशन, यहाँ पे एक बड़ी ट्यूब है, ठीक है, यहाँ पे एक बड़ी ट्यूब है, वो क्या कर रही है, सारे टेस्टिकुलर लोब्यूल्स का सिक्रेशन कलेक्ट कर रही है। देखो ऐसे, ठीक है, अगर मैं यहाँ पे बनाने की कोशिश करूँ तो ये एक बड़ी सी ट्यूब है, ये बड़ी सी ट्यूब क्या कर रही है, जितने भी छोटे छोटे ट्यूब्स थे उन सबका सिक्रेशन क्या कर रही है, कलेक्ट कर रही है। समझ में आ रही है बात, मतलब सबका सिक्रीशन, ठीक है, इसका भी सिक्रीशन, इसका भी स्पर्म का सिक्रीशन, ये जो टेस्टिकुलर इससे बाहर जाएगा, लोब्यूल से बाहर जाएगा, इस लोब्यूल से, तो ये सारा सिक्रीशन इस बड़ी सी पाइप में आ जाएगा, इस बड़ी सी डक्ट में आ जाएगा। इस डक्ट को क्या कहते हैं, इस डक्ट को कहते हैं rete testis. What we call, we call it as a rete testis. इतनी बातें क्लियर है, रेटे टेस्टिस समझ में आया, ठीक है, यहां से तुम्हारी बुक स्टार्ट कर रही है बातें करना, ठीक है, रेटे टेस्टिस एक डक्ट होता है। फिर उसके बाद, ठीक है, उसके बाद एक ट्यूब आएगी जो इस सारे सिक्रीशन को टेस्टिस के बाहर लेके चली जाएगी, ठीक है, एक ट्यूब आएगी जो क्या करेगी, सारे टेस्टिस, सारे सिक्रीशन जितने भी स्पर्म का प्रोडक्शन हुआ था ना, उन सबको क्या करेगी, बाहर लेके चली जाएगी, ठीक है। तो ये बाहर लेके जा रही है, एग्जिट हो रही है, ठीक है, कहां से एग्जिट हो रही है, ये टेस्टिस से एग्जिट हो रही है। देखो यहाँ पे भी दिखा रहा हूँ, एक ट्यूब आई है, वो क्या कर रही है, इसको टेस्टिस के बाहर एग्जिट करवा रही है। इस ट्यूब को कहते हैं वासा एफरेंशिया, वासा एफरेंशिया। इतनी बातें समझ में, ठीक है। आपको ये ऑर्डर हमेशा याद रखना है। सबसे पहले आएगा ट्यूबुलर रेक्टा है, ट्यूबुलर रेक्टा हाल ही के आपके बुक में नहीं दिया हुआ है, लेकिन कोई दिक्कत की बात नहीं। सबसे पहले ट्यूबुलर रेक्टा है, फिर आएगा रेटे टेस्टिस, फिर आएगा वासा एफरेंशिया, और भी आगे चीजें बता रहा हूँ आपको। इसी ऑर्डर में चीजें याद रखनी, क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन ऐसे ही आ जाता है कि इसका ऑर्डर सेट कर दे, ठीक है, डक्ट के ऑर्डर बताए, तो ये क्वेश्चन काफी ज्यादा फेवरेट होता है क्वेश्चन एग्जामिनर्स के, ठीक है। तो आपको इतना समझ में आ जाएगा जो चीजें एग्जिट कर रही है, ठीक है, जो चीजें टेस्टिस से एग्जिट कर रही है उसे हम लोग क्या कहेंगे, वासा एफरेंशिया, ठीक है। ई से एफरेंशिया, ई से एग्जिट, ऐसे याद कर लो, ठीक है। फिर इसके बाहर यहाँ पे एक बड़ी सी ट्यूब है जो इन सबको कलेक्ट कर रही है, ठीक है। एक बड़ी सी ट्यूब है जो क्या कर रही है, इन सबका सिक्रीशन को कलेक्ट कर रही है। यहाँ पे ये दिख रहा है, ठीक है। इस बड़ी सी ट्यूब को कहते हैं एपिडिडाइमिस। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एपिडिडाइमिस, ठीक है। सबसे बड़ी डक्ट, अगर हम लोग मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम की बात करें तो मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में सबसे बड़ी डक्ट होती है एपिडिडाइमिस, ठीक है। इतनी बात क्लियर है, समझ में आया इतनी बात, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें तो अब इस एपिडिडाइमिस से, ठीक है, अब इस एपिडिडाइमिस से यहां से एक ट्यूब निकलेगी, इसको मैं अलग कलर से बना लेता हूं। यहां से एक ट्यूब निकलेगी और ये ट्यूब क्या करेगी, इसको स्क्रोटम के बाहर लेके चली जाएगी, ठीक है। यहां से एक दूसरी ट्यूब आएगी और वो क्या करेगी, इस पूरे स्पर्म के सिक्रेशन को स्क्रोटम से बाहर लेके चली जाएगी। समझ में आ रही है बात? तो यहाँ पे एक दूसरी ट्यूब बना रहा हूं मैं, ये क्या करेगी, इसको ऐसे स्क्रोटम से बाहर लेके चली जाएगी। यहाँ पे बना देता हूं मैं, ठीक है। ये जो वाली ट्यूब है ये क्या कर रही है, स्पर्म के सिक्रेशन को स्क्रोटम से बाहर लेके जा रही है। इस ट्यूब को हम लोग कहते हैं वास डिफरेंस, वास डिफरेंस, ठीक है। इतनी बातें याद रखनी। तो आपको डक्ट में सिर्फ इतनी चीजें पढ़नी है। डक्ट में कौन कौन सी चीजें पढ़नी है, एक आपको ट्यूबुलर रेक्टाई पढ़नी है, ठीक है। एक आपको बताना है रेटे टेस्टिस, ठीक है। ट्यूबुलर रेक्टा आगे चल के रेटे टेस्टिस में कन्वर्ट होता है, फिर ये रेटे टेस्टिस आगे चल के ज्वाइंट होता है किसमें, वासा एफरेंशिया में ज्वाइंट होता है। फिर ये वासा एफरेंशिया आगे चल किसमें ज्वाइंट होता है, एपिडिडाइमस में, ठीक है। और ये एपिडिडाइमस आगे चल के वास डिफरेंस में ज्वाइंट हो जाता है। समझ में आ रही है बात, ठीक है। तो यहाँ पे मैं लिख दूं, यहाँ पे मैं लिख दूं एक्सेसरी डक्ट में कौन कौन सी चीजें हम लोग को पढ़नी है, ठीक है। सबसे पहला टेस्टिकुलर रेक्टाई, ठीक है, या फिर ट्यूबुलर रेक्टाई, जो मैंने आपको बताया, दोनों लिख सकते हो, टेस्टिकुलर रेक्टाई या फिर ट्यूबुलर रेक्टाई। दूसरा था रेटे टेस्टिस, सही बात है, ठीक है। दूसरा क्या था? Rete testis. थर्ड, रेटे टेस्टिस के बाद क्या आती थी, याद करो, रेटे टेस्टिस के बाद एफरेंस, ठीक है, वासा एफरेंशिया, वासा एफरेंशिया, ठीक है। वासा एफरेंशिया के बाद कौन कौन सी चीजें आती थी? अच्छा यहाँ पे स्पेस नहीं है तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, चलो कोई दिक्कत की बात नहीं, ये यहाँ से कंटिन्यू कर रहे हैं, ठीक है। सबसे पहला क्या था? टेस्टिकुलर रेक्टाई यानी ट्यूबुलर रेक्टाई। नेक्स्ट क्या था? टेस्टिस, रेटे टेस्टिस, ठीक है, स्पर्म गया रेटे टेस्टिस में, उसके बाद वो किसके अंदर जाएगा? वासा एफरेंशिया में जाएगा। नेक्स्ट वो जाता था फोर्थ नंबर एपिडिडाइमस में, और उसके बाद लास्ट वास डेफरेंस। क्लियर है इतनी बात? ठीक है, इतनी बात क्लियर है। तो अपने को एक्सेसरी डक्ट्स भी सारी चीजें पता चल गई। एक्सेसरी डक्ट्स क्या क्या होती है समझ में आ गया, अब कौन कौन से एक्सेसरी डक्ट्स पढ़ने हमको समझ में आ गया, ठीक है, इतनी बातें हो गई, ठीक है। अब देखो मेल के अंदर अगर हम लोग मेल की बात करें तो मेल के अंदर पूरा मिट जाएगा, ठीक है, ये थोड़ा बाहर चला गया, कोई दिक्कत की बात नहीं है। मेल के बॉडी में जो उसका यूरिनरी सिस्टम होता है, ठीक है, मेल का यूरिनरी सिस्टम और उसका इजैकुलेटरी सिस्टम या फिर रिप्रोडक्टिव सिस्टम लोग कह सकते हैं, वो दोनों कॉमन होते हैं, ठीक है। तो अगर आपको मेल का रिप्रोडक्टिव सिस्टम पढ़ना है तो आपको सबसे पहले उसका यूरिनरी सिस्टम भी बनाना पड़ेगा। तो ये किसी पर्सन का ये है यूरिनरी ब्लैडर, ठीक है, समझ में आ रहा है, एक्सक्रीशन में हम लोग पढ़ते रहते हैं ना किडनी वाले स्ट्रक्चर में। ये है यूरिनरी ब्लैडर, इसको मैं मिटा देता हूँ, ध्यान देना, this is the urinary bladder, ठीक है। अब इसके ऊपर से दो यहाँ पे ट्यूब्स आए रहते हैं किडनी की तरफ से, हमारे किडनी से यहाँ पे दो ट्यूब्स आए रहते हैं। इन ट्यूब्स को क्या कहते हैं? यूरेटर कहते हैं। इट इज यूरेटर, ठीक है, इट इज यूरिनरी ब्लैडर। इतनी बातें समझ में आई, ठीक है। ये किडनी की तरफ से आ रहे हैं, यहाँ पे किडनी होगा, वहां से आपका यहाँ पे यूरिन स्टोर होगा आपका, ठीक है। तो ये जो वास डेफरेंस है, ठीक है, अगर मैं बात करूं वास डेफरेंस की, तो वास डेफरेंस इसके पीछे से घूम के आता है, ठीक है। समझो फॉर एग्जांपल ये यूरेटर है, ये क्या है? यूरेटर है। तो वास डेफरेंस यहां से जाएगा, ऐसे पीछे से जाएगा और यहां से घूम के आगे लटका हुआ रहता है, ठीक है। तो यहां देखो, ये इसके पीछे से गया और ये आगे से आके ऐसे लटक जाता है, ठीक है। It is a vas deferens बनाया ना यहाँ पे मैंने, सेम इसके साथ भी वैसे ही होगा, ये इसके यहाँ पीछे जाएगा और आगे से आके ऐसे लटक जाएगा, ठीक है। This is the vas deferens. अगर क्वेश्चन में, अगर पेपर में ये क्वेश्चन आए, ठीक है, कि which is the tube which take the sperm और take the male gamete out of the scrotum, ठीक है, स्क्रोटम के बाहर कौन सा ऐसा ट्यूब है जो लेके जा रहा है स्पर्म को स्क्रोटम के बाहर, तो आपको क्या लिखना है, वास डेफरेंस। वास डेफरेंस लेके जाता है स्क्रोटम के बाहर, ठीक है। हालांकि यहाँ पे कुछ कैनाल्स भी होती है, इनगुइनल कैनाल्स के थ्रू लेके जाता है। इतनी बातें क्लियर है, ठीक है। अब देखो, अब हमको पढ़ना है ग्लैंड्स के बारे में। अब कुछ ग्लैंड्स लगना शुरू हो जाते हैं, ठीक है। अभी तक सिर्फ स्पर्म था, या इस ट्यूब्स में सिर्फ स्पर्म आके मिल रहा था, लेकिन अब कुछ ग्लैंड्स आना शुरू हो जाएंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे एक लीफ लाइक स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है, एक लीफ शेप में एक ग्लैंड प्रेजेंट होता है, इसे कहते हैं सेमिनल वेसिकल। यहाँ पे नाम दे देता हूँ, what we call, we call it as a seminal vesicle, ठीक है। इतनी बातें क्लियर है। ये है सेमिनल वेसिकल। सेमिनल वेसिकल का जनरली क्या काम होता है, सेमिनल वेसिकल फ्रुक्टोज डालता है स्पर्म के अंदर, ठीक है, स्पर्म के अंदर फ्रुक्टोज डालता है। और फ्रुक्टोज क्या है, एक स्पर्म का फूड सोर्स है, ठीक है, क्योंकि स्पर्म को आगे चल के ट्रैवल करना है तो उसके लिए फूड सोर्स बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। तो सेमिनल सेमिनल वेसिकल्स का सिक्रीशन क्या है, जनरली फ्रुक्टोज, ठीक है। जनरली क्या है, हमारे सेल्स के बॉडी में हमारा फूड सोर्स क्या होता है, ग्लूकोज, वैसे ही स्पर्म का जो फूड सोर्स है वो क्या है, वो क्या है, फ्रुक्टोज, ठीक है। ये फ्रुक्टोज का सिक्रीशन कौन करता है, सेमिनल वेसिकल। अब जैसे ही वासा डेफरेंस, ठीक है, सॉरी वास डेफरेंस और सेमिनल वेसिकल जुड़ती है तो यहाँ पे एक पाइप सी बन जाती है, यहाँ पे एक ट्यूब बन जाती है। इस ट्यूब को कहते हैं इजैकुलेटरी डक्ट। लिखे, यहाँ लिख देते हैं इजैकु, ठीक है, इतनी बातें क्लियर है। इसे कहते हैं हम लोग इजैकुलेटरी डक्ट। इसी इजैकुलेटरी डक्ट पे, ठीक है, अब मैं थोड़ा सा कलर चेंज कर रहा हूँ, नहीं तो आप लोग कंफ्यूज जाएंगे क्या क्या बना रहे सर। इसी इजैकुलेटरी डक्ट पे, ठीक है, एक डोनट शेप का ग्लैंड लगा होता है। डोनट दिखा है, बीच में से होल रहता है, तो वैसे ही यहाँ पे भी एक डोनट से शेप का ग्लैंड लगा हुआ होता है, ये वाला, ठीक ठीक है, दिख रहा है। ये क्या करता है, ये भी अपना सिक्रेशन क्या करेगा, इसके अंदर डालेगा, ठीक है। इस ग्लैंड को कहते हैं prostate gland, what we call, ये वाला मिटा देते हैं, ये टेस्टिस का स्ट्रक्चर मिटा दे रहा हूं मैं क्योंकि मुझे यहाँ पे कुछ चीजें लिखनी है। इसे कहते हैं प्रोस्टेट ग्लैंड, ठीक है, समझ में आया? दो ग्लैंड अभी तक पढ़ लिए, कौन कौन से? एक था सेमिनल वेसिकल जो क्या कर रहा है, फ्रुक्टोज की सिक्रेशन डाल रहा है। एक है प्रोस्टेट ग्लैंड। प्रोस्टेट ग्लैंड क्या है, जनरली आयंस डिपॉजिट करता है। मैं आपको लिख के लिख, लिखवा के दूंगा सारी चीजें, ठीक है। ये जनरली क्या करता है, आयंस डालता है, ठीक है। और जो सीमन का स्मेल होता है, जो सीमन का कलर होता है, वो भी कौन देता है, प्रोस्टेट ग्लैंड ही देता है। उसके बाद आगे चल के ये यूरेट्रा कंटिन्यू होती है, जैसे आगे चल के यूरेट्रा यहाँ पे ऐसे कंटिन्यू होती है, ठीक है। इस यूरेथ्रा पे आगे चल के दो ऐसे बल्ब शेप के, ऐसे दो बल्ब शेप के ग्लैंड लगे होते हैं। देखो ये बात हमेशा याद रखना, सेमिनल वेसिकल कितनी प्रेजेंट होती है, दो, प्रोस्टेट ग्लैंड कितना प्रेजेंट होता है, एक, और बल्बो ये वाला जो ग्लैंड है, ठीक है, इसे कहते हैं बल्बो यूरेथ्रल ग्लैंड या फिर काउपर्स ग्लैंड। तो ऐसे याद रख लो, एक बल्ब लगा हुआ है जो कॉपर का बल्ब है, ठीक है, ऐसे याद रख लो। तो दो बल्ब लगे, एक पेयर ऑफ बल्ब लगे, यहाँ पे एक बल्ब, यहाँ पे एक बल्ब, इसे क्या कहते हैं, बल्बो यूरेथ्रल ग्लैंड, ठीक है, या फिर काउपर्स ग्लैंड। और ये जनरली म्यूकस का सिक्रेशन करता है। इतनी बात क्लियर है, ठीक है। और आगे चल के ये यहाँ से चीजें बाहर आ जाएंगी, जो चीज बाहर आएगी उसे हम लोग कहेंगे सीमन। सिक्रेशन किसका हो रहा है, सीमन का सिक्रेशन हो रहा है। और ये जो ऑर्गन है जो आगे चल के सिक्रेशन करेगा, इसे हम लोग क्या कहेंगे, पीनस। समझ में आई बात, ठीक है। तो यही इतना है मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में, ठीक है। आ जाओ ग्लैंड लिख लेते हैं। ग्लैंड कौन कौन से पढ़े हम लोग ने? सबसे पहला हम लोग को पढ़ना है सेमिनल वेसिकल, ठीक है। एक है सेमिनल वेसिकल, दूसरा है प्रोस्टेट ग्लैंड और नेक्स्ट है काउपर्स ग्लैंड, ठीक है। काउपर्स ग्लैंड को ही बल्बो यूरेथ्रल ग्लैंड भी कहते हैं। तो ये हमारा चार्ट पूरा कंप्लीट हो जाता है मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का। इतनी बातें क्लियर है? कुछ बातें और बता देता हूं मैं आपको, ठीक है। कुछ फंक्शंस आप समझ लो। सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल का फंक्शन क्या होता है, हमेशा याद रखना। सेमिनिफेरस ये भी एक टाइप की ट्यूब है, लेकिन इसको डक्ट में हम लोग काउंट नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि इसका फंक्शन होता है फॉर्मेशन ऑफ स्पर्म का। स्पर्म का प्रोडक्शन करता है ये बच्चों, ठीक है। स्पर्म को स्पर्म को ट्रा, ट्रैवल करने का काम नहीं करता, ये क्या करता है, स्पर्म का प्रोडक्शन करता है। और एपिडिडाइमस, एपिडिडाइमस बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि ये सबसे लंबी, ठीक है, सबसे लंबी डक्ट है मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम की। साथ ही साथ इसका काम है maturity and motility of the sperm, ठीक है। स्पर्म बन तो जाता है सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल के अंदर, लेकिन वो मैच्योर कहां पे होता है, एपिडिडाइमस के अंदर आके, ठीक है। ये साथ ही साथ स्पर्म का स्टोरेज भी है, स्टोरेज भी यहीं पे होता है स्पर्म का। और अगर स्पर्म इजैकुलेशन नहीं हो रहा है, ठीक है, अगर किसी पर्सन के अंदर स्पर्म का इजैकुलेशन नहीं हो रहा है, तो यही एपिडिडाइमस क्या करेगा, उन स्पर्म्स को डीजनरेट भी कर देगा, ठीक है। इतनी बातें क्लियर है, समझ में आ रही है? तो एक्सेसरी ग्लैंड एक बार वापस देख लेते क्या क्या बोला मैंने। तीन टाइप की ग्लैंड्स होती है, एक है सेमिनल वेसिकल, एक है प्रोस्टेट ग्लैंड और एक है बल्बो यूरेथ्रल ग्लैंड। समझ में आ रही है बात? सेमिनल वेसिकल का फंक्शन क्या होता है?
ये फ्रुक्टोज का सिक्रेशन करता है। किसका सिक्रेशन करता है? फ्रुक्टोज का सिक्रेशन करता है, which is a food source for the sperm. ठीक है, सेमिनल वेसिकल क्या है? It is a food source for the sperm. इतनी बातें क्लियर है। दूसरा हम लोग बात करें प्रोस्टेट ग्लैंड का, तो प्रोस्टेट ग्लैंड का जनरली फंक्शन है ये आयंस देता है। तो कौन कौन से आयंस देता है हम लोग को याद होना चाहिए। एक कैल्शियम आयन देता है और एक है फॉस्फेट आयन। ठीक है, दो चीजें देता है, साथ ही साथ कलर देता है और स्मेल देता है। ठीक है, नेक्स्ट हम लोग बात करें बल्बो यूरेथ्रल ग्लैंड की, तो ये क्या करता है? म्यूकस सिक्रीट करता है। ठीक है, म्यूकस सिक्रीट करता है फॉर लुब्रिकेशन। ठीक है, इतनी बातें क्लियर है आपको? आई होप आपको ये सारी चीजें समझ में आ गई कि यहाँ पे हमारा मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम खत्म हो जाता है। अगर मैं आपको थोड़ी सी बात कर लूँ एक्सटर्नल जेनिटेलिया के बारे में, ठीक है, एक्सटर्नल जेनिटेलिया मैं आपको यही समझा देता हूँ। It is external genitalia, जिसे पीनस कहते हैं। ठीक है, ये जनरली एक इरेक्टाइल टिश्यू से बना हुआ होता है। ठीक है, ये पूरा किससे बना हुआ है? एक इरेक्टाइल टिश्यू से बना हुआ होता है और इसके ऊपर यहाँ तक स्किन लगी होती है बच्चों, यहाँ तक जनरली क्या लगी होती है? स्किन लगी होती है। और इसके आगे की जो स्किन होती है ना वो अटैच नहीं होती, इसके आगे की जो स्किन होती है वो जनरली अटैच नहीं होती ये। ठीक है, तो ये जो अनअटैच स्किन है इसे फोर स्किन कहते हैं। ठीक है, ये जो हेड वाला पोर्शन दिख रहा है, ठीक है, it is the head of the penis, या फिर इसे आप ग्लांस पीनस भी कह सकते हैं। समझ में आ रही है बात? ठीक है, इतनी बातें समझ में। जनरली हमको इतनी ही चीजें पढ़नी है। ठीक है, कुछ कुछ रिलीजियस सेरेमनी में क्या किया जाता है, इस फोर स्किन को रिमूव कर दिया जाता है, इसे सरकमसिजन भी कहते हैं। ठीक है, बच्चे पूछते रहते हैं सरकमसिजन क्या होता है, तो यही होता है। कुछ कुछ सेरेमनीज में, कुछ कुछ रिलीजियस सेरेमनी में क्या करते हैं, इस फोर स्किन को रिमूव कर देते हैं। समझ में आई बात? ठीक है, आई होप आपको मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम पूरी तरह से समझ में आ गया होगा। सही बात है, अगर आपको सारी चीजें समझ में आ गई हैं तो वीडियो को लाइक जरूर करें। ठीक है, अगर आपने पुराने वीडियोस नहीं देखे तो सबसे पहले जाके उन वीडियोस को भी देख लें, इस वीडियो को वापस देख लेना। ठीक है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। समझ में आ रही है बात? अगर आप नए हो, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे सेट कर दें, ताकि इसके आने वाली अगली वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। ठीक है, आज का लेक्चर यहीं खत्म करते हैं। Thank you so much.